Hello everyone, welcome back to your own channel market analysis. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कल के दिन nifty bank nifty में क्या क्या लेवल्स रहने वाले हैं एंड कल के दिन हम जो है intraday एंड Swing stocks कौन कौन से चूज़ करने वाले हैं, उनमें क्या क्या लेवल रहने वाली है और उनमें क्या क्या मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। तो बने रहिएगा दोस्तों इस वीडियो पे एंड तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहले हम बात कर लेते हैं nifty bank nifty के लेवल्स जो हमने दिए थे उनमें क्या कुछ मूवमेंट आज दिखाया और जो भी stocks दिए थे उनमें क्या क्या मूवमेंट आई थी आज, कितना क्या रिटर्न बना है, वो सारे एनालिसिस देखेंगे। उसके बाद हम जो है नए stocks पे स्टडी करने वाले हैं, वो हमारे intraday और Swing बहुत रहने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं nifty की बात करूँ दोस्तों, कल मैंने ये वाली लेवल आपको दी थी, ये वाली लेवल इसने बिल्कुल भी अभी तक जो है क्रॉस नहीं की है, तो कल के दिन में भी ये क्रॉस करे और इसमें जो है एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, ठीक है। और nifty की जो एक्सपायरी है दोस्तों वो थर्सडे को ही रहने वाली है, ठीक है। एंड जो bank nifty की एक्सपायरी है वो चेंज होके वेडनेसडे को कर दी गई है, हर बार वेडनेसडे को रहेगी, ये आपने ध्यान रखना है। कल bank nifty की एक्सपायरी है, ठीक है, और आज फिर nifty की एक्सपायरी थी, कल bank nifty की एक्सपायरी है और परसों nifty की एक्सपायरी है, ये एक साथ आएंगी सब की सब। तो कल क्या मूवमेंट देखने को मिल सकता है हमें nifty में? अगर ये nifty यहीं कहीं पे ओपन होती है और उसके बाद सस्टेन करने के बाद ये ब्रेक करती है तो पहला टारगेट हमारा ये वाला होने वाला है दोस्तों। अगर हमें इतना टारगेट अगर मिल जाता है ना तो इनफ है हमारे लिए intraday में, बहुत अच्छा टारगेट है ये। और अगर nifty कहीं पे यहाँ पे सस्टेन होकर नीचे की तरफ ब्रेक करती है, कल का लो ब्रेक कर देती है, तो एक अच्छा खासा सेल ऑफ देखने को मिल सकता है जो कि हमें लेके आ सकता है फोर फिफ्टी तक, ठीक है। आपने इस पर नज़र बना के जरूर रखनी है। नाउ अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों nifty bank के बारे में। कल की एक्सपायरी होने वाली है इसकी। nifty bank यहाँ पे ओपन होता है, पहली कैंडल जो रेड बनती है उसके बाद ये सस्टेन करके अपने आप को हायर लेवल पे सस्टेन करता है, बट यहाँ पे एक रेजिस्टेंस था जो कि कल वाला रेजिस्टेंस था सेम, उस पे जाके इसने एक एम पैटर्न बनाया और उसके बाद एक अच्छा खासा सेल ऑफ देखने को मिला। मैंने एंट्री ली थी, मैं थोड़ा सा लेट हो गया था, ये वाली कैंडल मैं देख नहीं पाया, किसी stocks में उलझा हुआ था। तो हुआ क्या कि जैसे ये वाली कैंडल पूरी कर दी थी उसके बाद मैंने देखा इसको, फिर भी मैंने यहीं पे जो है पुट बाई कर लिया था क्योंकि मुझे कंफर्मेशन मिल गई थी कि अब इसको नीचे ही जाना है। बट हुआ क्या दोस्तों, ये जैसे ही ऊपर जाने लगा तो देखो डर तो सबको लगता है, मेरा भी लॉस हो रहा था यहाँ पे और ढाई तीन हज़ार रुपये का लॉस हो रहा था मेरा यहाँ पे। बट मुझे लग रहा था कि ये एक बार थोड़ा सा रिटेस्ट करके वापस से आ सकती है और वही हुआ। यहाँ पे आके मेरे को जो है थ्री पॉइंट फाइव के का प्रॉफिट दिख रहा था, बट इसने काफ़ी देर काफ़ी देर सस्टेन करके, मतलब दोस्तों इसने ना आज प्रॉफिट बनाने नहीं दिया बाय the way. ये फिर से ऊपर की तरफ मूवमेंट करने लगी है ना, फिर से मेरे को डरा दिया, मतलब यार ये कर क्या रही है आज। फिर उसके बाद फिर सेल हो पाया, मतलब फाइनली फिर यहाँ पे जब आ गई ना तो मैंने, मैं उससे निकल गया, बयालीस सौ रुपये लेके मैं निकल गया। मुझे, मेरा आज टारगेट बड़ा था कि मुझे कुछ बड़ा लेके जाना है इसमें, बट वो ये होने नहीं दिया आज इसने, क्योंकि जब market इस तरीके से मूव करती है ना तो वो उसमें पेशेंस की धज्जियाँ उड़ जाती है दोस्तों, और intraday में खासकर। तो कल के लिए अगर हम बात करें इसके बारे में, तो कल अगर bank nifty यहीं कहीं पे ओपन होता है या गैप अप ओपन होता है या गैप डाउन होता है, तीन जगह पे आपको ओपनिंग मिल सकती है। तो अगर यहीं कहीं पे ओपन होता है, इस लेवल को ब्रेक करके फिर से निकलता है, तो ये वाला एक रेजिस्टेंस रहेगा। अगर इसको इसने ब्रेक कर दिया सस्टेन करने के बाद, तो दोस्तों बहुत अच्छी शॉर्ट कवरिंग आपको देखने को मिल सकती है कल एक्सपायरी वाले दिन, ठीक है। इस पे नज़र जरूर बनाए रखना इस वाले लेवल पे। एंड अगर गैप अप होके फिर से नीचे आके फिर से ब्रेक करता है, सेम सिनेरियो रहेगा। और अगर ये गैप डाउन होके फिर यहाँ पे निकलता है काफ़ी देर सस्टेन करने के बाद, फिर यहाँ पे हमें एक एंट्री मिल सकती है अपर साइड की, तो ये वाली एंट्रियाँ थी। अगर गैप डाउन होके ये नीचे की तरफ ब्रेक करने लगता है तो हमें फिर एंट्री मिलेगी अपना लो ब्रेक करने के बाद, आज का जो लो ब्रेक करेगी उसके बाद एंट्री मिलेंगी हमें, जो हमें चवालीस हज़ार दो सौ के आसपास लेके आ सकती है ना। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कल के दिन जो जो स्टॉक्स दिए गए थे उनमें क्या क्या मूवमेंट देखने को मिली। सबसे पहला stock था हमारा पीडीएस लिमिटेड। इसमें मैंने ये वाली लेवल आपको दी थी, अगर ये वाली लेवल क्रॉस करती है तो एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, और वो हमें देखने को मिला आज करीब। इसमें अभी देख लेते हैं कितना परसेंट का जो मूवमेंट बनाया है इसने, साढ़े तीन परसेंट का मूवमेंट intraday में बनाया है दोस्तों, जो कि बहुत ही अच्छा रिटर्न है। और इसको जो है स्विंगली कैरी करने के लिए मैंने स्टडी किया था, तो आप भी इसको स्टडी कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट stock दिया था दोस्तों मैंने सूर्य रोशनी, ये तो मैंने तीन चार दिन पहले दिया था। अब इसमें देखो ये वाली लेवल थी, ये वाली लेवल जैसी ब्रेक करती है तो उसके बाद ना देखो पेशेंस चाहिए होता है, इसमें हर गिरावट पे आपको डिप पे बाई करनी थी, और उसके बाद देखो कितना अच्छा मूवमेंट दिया है, साढ़े सात परसेंट का रिटर्न दे चुकी है पिछले तीन चार दिनों में, ठीक है, एक अच्छा खासा रिटर्न होता है दोस्तों। उसके बाद दिया था मैंने दोस्तों केसीपी लिमिटेड। केसीपी लिमिटेड मैंने बोला था अगर इस लेवल के ऊपर अगर निकलती है तो आप intraday में देख सकते हैं। अगर ये थोड़ा नीचे आके हमें थोड़े अच्छे लेवल पे मिलती है एक सौ बीस बाईस के आसपास, तो हम इसको एक्यूमुलेशन कर सकते हैं, धीरे धीरे क्वांटिटी को हम बढ़ा सकते हैं, और इसमें एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये Swing trading के लिए था। अब ये दोबारा से जो है इसी रेंज को फिर से ब्रेक करने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये फिर से एक मूवमेंट के लिए रेडी हो चुका है, जो कि एक ट्रेंड लाइन भी यहाँ पे बन रही है, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देने के लिए रेडी है, तो आप इस पे नज़र ज़रूर बनाए रखिएगा। दोस्तों नेक्स्ट stock दिया था मैंने फाइनोटेक्स केमिकल। इस स्टॉक्स में जो है काफ़ी अच्छा मूवमेंट आने के बाद कंसोलिडेशन की मैंने बिल्कुल आपको बोला था कि इसमें कंसोलिडेशन आ सकता है। अगर हमें थोड़ा सस्ता मिलता है तो वेल एंड गुड, हमें बिल्कुल इसको ट्राई करना है, हम इस पर स्टडी कर सकते हैं। तो अगर ये और भी नीचे मिलता है तो ये भी अच्छा है। उसके बाद जो है ये धीरे धीरे चलना स्टार्ट होगा और फिर से इसको लेवल को ब्रेक करने के बाद हमें अच्छा खासा मूवमेंट दिखा सकता है। तो इस पर भी आपने जो नज़र रखनी है, अपनी वॉच लिस्ट में इसको ऐड करके रखना है। नेक्स्ट stock दिया था दोस्तों हमने प्राइजम जॉनसन, बहुत ही अच्छा stock है। इसमें जो टेक्निकल चार्ट जो बोल रहा है दोस्तों, इसमें एक बहुत बड़ा मूवमेंट आने वाला है, बट इस पर आपने अपना पर्सनली एनालिसिस करनी है, स्टडी करनी है और तभी इसको जो है बाई करना है।
आपने किसी अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेके इसको बाई करना है। मैंने बोला था अगर ये stock यहाँ से अपर साइड में सस्टेन करता है तो आप intraday में देख सकते हैं इसको, एंड अगर ये थोड़ा नीचे मिलता है तो हमें स्विंग के लिए इसको कैरी कर सकते हैं। और अब अच्छे लेवल पे ये आया हुआ है, 136 के आसपास आया था, अभी हम इसको देख सकते हैं। और अब इसके नीचे ये मुझे लगता नहीं कि जाएगा, अब फिर से जो है एक अपसाइड में ये मूवमेंट देने के लिए रेडी हो रहा है। दोस्तों नेक्स्ट stock दिया था मैंने एलार्को कैरियर। अब आप कहोगे ये तो stock मैंने दिया ही नहीं, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ये मैंने दिया था दोस्तों अपने प्रीमियम मेंबर्स को। ये प्रीमियम मेंबर्स कौन है दोस्तों? ये मेरे Telegram वाले कोई नहीं है, ना ही मैंने कोई व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, ना ही मैंने Telegram प्रीमियम बनाया हुआ है। ये मेंबर्स वो हैं जिन्होंने यूट्यूब पे गोल्ड प्लान लिया हुआ है। उनको मैं स्टडी के लिए जो मेरे को एकदम अच्छे stocks होते हैं, जो हाई क्वालिटी वाले और जिनमें अच्छा मूवमेंट आने वाला होता है, उनको मैं उन लोगों को प्रोवाइड करता हूँ। क्योंकि दोस्तों देखो, उन्होंने इन्वेस्टमेंट किए है, कुछ पैसा खर्च करा है, तो उनके लिए तो एक स्पेशल बनता है, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने उनको दिया था ये वाली लेवल, आज इसने 10% का अपर सर्किट मारा है दोस्तों, और अभी ये रुकने वाला नहीं है, ठीक है। तो अगर आपने भी गोल्ड प्लान लेना है तो आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ वन सेकेंड। ये देखिए दोस्तों, कल मैंने ये वाला stock दिया था, सेम नेम देख सकते हैं आप, ये वाली लेवल देख सकते हैं। ये मैंने इनको यूट्यूब पे जो है प्रीमियम मेंबर्स को दिया था और आज इसमें जो है एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें देखने को मिला, 10% का अपर सर्किट भी लग गया था इसमें। एंड दोस्तों अगर आप भी ज्वाइन करना चाहते हो तो आप भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस तरीके से गोल्डन प्लान इन लोगों ने बाई किया हुआ है। राकेश पाटवा जी हैं, रामदेव बिंद हैं, जाकिर हैं और और भी 2-3 मेंबर्स और हैं। इस तरीके से आप जो है ज्वाइन कर सकते हो। ये ज्वाइन कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों ये ज्वाइन कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये जैसे चैनल है, इस पे जब वो आप वीडियो देखते हो तो इस पे ना नीचे चैनल के साइड में ज्वाइन का बटन आपको मिल जाता है। आप इस तरीके से जो ज्वाइन कर सकते हो, उसमें ऑप्शन आएगा आपको, उसमें आपको जो है गोल्ड आपने Select कर लेना है और उसको ज्वाइन कर सकते हैं। एंड दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कल के लिए जो भी stocks मूवमेंट दिखा सकते हैं उनके बारे में स्टडी कर लेते हैं। ADSL पहला stock ये वाला रहने वाला है, 149 के ऊपर अगर निकलता है अच्छी मूवमेंट देखने को हमें मिल सकती है intraday में। एंड इस stock को जो है स्विंग के लिए भी आप जो है स्टडी कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी मूवमेंट हमें देखने को इसमें मिल सकती है। सेकंड stock है दोस्तों हमारा रेन इंडस्ट्रीज, मैंने पहले भी दिया हुआ था, ये करीब मैंने डेढ़ दो महीने पहले दिया था और इसमें अच्छी खासी मूवमेंट आ चुकी है। अब इसमें जो है एक फिर से एक ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है और ब्रेकआउट से ऑलमोस्ट ये अभी चार पाँच परसेंट जो है अप जा चुका है। बट डोंट वरी, इसमें अगर थोड़ा सा भी हमें अगर ये थोड़ा सस्ता मिलता है तो हमें इसको स्टडी ज़रूर करना है। एंड अगर इस लेवल के ऊपर अगर ये निकलता है intraday में तो एक अच्छी मूवमेंट हमें देखने को मिल सकती है और ये stock Swing के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, आपने इसको स्टडी ज़रूर करना है। एंड नेक्स्ट stock है दोस्तों ट्राइजन टेक्नोलॉजीज, ये वाली लेवल रहने वाली है intraday के लिए, अगर इसके ऊपर निकलता है तो एक अच्छी मूवमेंट देखने को मिल सकती है। बाकी हम इसको जो है स्विंग के लिए भी कैरी कर सकते हैं। आपने इसको स्टडी करना है, अपनी एनालिसिस करनी है और उसके बाद ही जो है इसमें कोई पोजीशन बनानी है अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेकर।
नेक्स्ट हो गया दोस्तों Jubilant food work. Jubilant food work में ये वाली लेवल रहने वाली है, जैसे ये वाली लेवल क्रॉस करेगा एक अच्छी मूवमेंट हमें देखने को मिल सकती है intraday में। और अगर ये कहीं पे भी थोड़ा सस्ता मिलता है हमें तो हम उसको जो है स्विंग के लिए कैरी कर सकते हैं। और आपने इसको स्टडी ज़रूर करना है, मैं तो इसको स्विंग के लिए कैरी कर सकता हूँ। आपने अपने रिस्क पे, अपनी एनालिसिस पे स्टडी करके तभी आपने जो इसको देखना है। एंड नेक्स्ट हो के दोस्तों डॉलर इंडस्ट्रीज काफ़ी दिनों से इस रेंज में फंसा हुआ है, इस वाली ट्रेंड लाइन को बार बार टच कर रहा है और इसमें अब ब्रेकआउट की देरी है, बस ब्रेकआउट देते ही इसमें एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। तो आपने इस पर भी नज़र रखनी है और डीपली एनालिसिस करनी है अपने एंड पे। नेक्स्ट stock है दोस्तों BASF India. ये थोड़ा महंगा stock है दोस्तों, इसका जो प्राइस है वो 2765 के आसपास है। इसमें आपने क्वांटिटी बेशक छोटी लेनी है, बट ये है कि ये मूवमेंट अच्छा देता है। अगर कल के दिन अगर इस मूवमेंट के ऊपर अगर ये निकलता है फिर से हमें जो है 2-4% का मूवमेंट हमें दिखा सकता है। आपने इस पर स्टडी ज़रूर करनी है। अगर ये थोड़ा नीचे मिलता है हमें तो हम इसको फिर से स्टडी कर सकते हैं स्विंग के लिए। एंड दोस्तों last but not the least KNR construction, मैंने आपको पहले भी दिया होता 255 के आसपास मैंने दिया था ये कभी, उसके बाद इसने 286 का हाई मारा है और ये फिर से एक बुलिशनेस के लिए रेडी हो रहा है। आपने इस पर नज़र रखनी है, ये वाली ट्रेंड लाइन अगर ब्रेक करती है तो फिर से एक यहाँ पे आपको अच्छा मूवमेंट दिख सकता है और फिर से ये अपने हाई को ब्रेक कर सकता है और बहुत ही अच्छा मूवमेंट हमें दिखा सकता है। तो इस पे आपने नज़र ज़रूर बना के रखनी है। और अगर ये stock आपने Swing trading के लिए बाई करना है या सेल करना है, आपने अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ज़रूर लेनी है। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें एंड अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें and share this video all to your friends. Thank you so much. Thanks for watching.